हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस समय की सबसे बड़ी खबर यह है कि अप्रैल मई में लोकसभा का चुनाव होने जा रहा है। इस बीच उत्तर प्रदेश में बीएसपी जो है लगातार बैठक कर रही है। 80 लोकसभा उम्मीदवारों की स्क्रूटनी पर बात हो रही है। कहा जा रहा है कि बहुत जल्द बीएसपी पहली सूची जारी कर देगी। तो दोस्तों, लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी पार्टियां अपनी अपनी तैयारी कर रही हैं। उधर खबर झारखंड से है, जहां पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। बीजेपी साम दाम दंड भेद की राजनीति कर रही है इस समय। जो उसके साथ जाता है वो भ्रष्टाचारी नहीं है, जो उसके साथ नहीं जाता है वो जेल जाता है। तो हेमंत सोरेन के बाद कहा जा रहा है केजरीवाल को ईडी गिरफ्तार करेगी, उसके बाद तेजस्वी यादव को, और एक एक करके सारे विपक्षी नेता जेल में जाएंगे चुनाव से पहले। तो दोस्तों, नीतीश कुमार जो इंडिया गठबंधन के सूत्रधार थे वो भी बीजेपी ज्वाइन कर चुके हैं। लेकिन एक क्लिप इस समय काफी चर्चा में है जिस पर बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है। दोस्तों, एक क्लिप बहुत ज्यादा इस समय सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है और ये क्लिप है बॉलीवुड के सुपरस्टार शत्रुघ्न सिन्हा साहब का। शत्रुघ्न सिन्हा ने बीएसपी सुप्रीमो की खूब तारीफ की है, ना सिर्फ बीएसपी सुप्रीमो की बल्कि मान्यवर कांशीराम जी की भूरी भूरी प्रशंसा कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में, जो वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा, इसमें वो कह रहे हैं कि मायावती जी ने, कांशीराम जी ने उनके लिए बहुत बड़ा एहसान किया है। ऐसा एहसान की जिंदगी भर नहीं भूलेंगे और ऐसा एहसान किया है जिसे वो किसी को बता भी नहीं सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए मैं आपको वो क्लिप दिखाता हूं जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा मायावती जी, ना सिर्फ मायावती जी बल्कि मान्यवर कांशीराम जी की भी वो तारीफ कर रहे हैं। तो देखिए शत्रुघ्न सिन्हा का ये वीडियो जिसमें वो मायावती जी की तारीफ कर रहे हैं।
तो खासकर कांशीराम जी का मैं इतना करता रहा, मुझे बहुत मानते भी थे। इनफैक्ट राजनीतिक करियर में कांशीराम जी का और मायावती का जो मेरे ऊपर एहसान है वो मैं शायद सबके सामने बता भी नहीं सकता हूं। ऐसा एहसान है कि आजीवन उनका आभारी रहूंगा।
तो दोस्तों, मायावती जी का शत्रुघ्न सिन्हा के ऊपर ऐसा एहसान है कि वो किसी को बता नहीं सकते, जिंदगी भर आभारी रहेंगे। दोस्तों, मायावती जी के बारे में एक बात कहा भी जाता है ये कि मायावती जी एक हाथ से अगर किसी की हेल्प करती हैं तो दूसरे हाथ को पता भी नहीं चलता। याद करिए जब रोहित वेमुला आ, की जान गई थी, एक दलित छात्र थे, हैदराबाद में पढ़ते थे, तब रोहित वेमुला की मां आई थी। उस समय रोहित वेमुला की मां को, उनके भाई को आर्थिक तौर पर काफी बीएसपी सुप्रीमो ने मदद की थी। तो भले ही शत्रुघ्न सिन्हा खुलकर नहीं बोल रहे हैं, लेकिन इस वीडियो से साफ तौर पर यह जाहिर है कि कुछ बहुत बड़ी घटना कहीं ना कहीं घटी होगी, कुछ बहुत बड़ा एहसान किया होगा, बहुत बड़ी मदद की होगी।
कांशीराम जी का मैं इतना करता रहा, मुझे बहुत मानते भी थे। और मायावती का जो मेरे ऊपर एहसान है वो मैं शायद सबके सामने बता भी नहीं सकता हूँ।
किस तरीके से क्या किया होगा ये तो यही जानते हैं, लेकिन मायावती जी की जिस तरीके से तारीफ कर रहे हैं शत्रुघ्न सिन्हा दोस्तों, उससे बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं।
ऐसा एहसान आजीवन उनका आभारी रहूँ।
ये क्लिप जो आप देख रहे हैं इस समय सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल है और इस वीडियो को लेकर चर्चाओं का बाजार भी गर्म है। चर्चा ये चल रही है कि बहुजन समाज पार्टी की तरफ से शत्रुघ्न सिन्हा अगले प्रत्याशी होंगे। जी हां दोस्तों, कहा जा रहा है कि बहुजन समाज पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं शत्रुघ्न सिन्हा। तो दोस्तों ये कोई बड़ी बात भी नहीं होगी, क्योंकि शत्रुघ्न सिन्हा के बारे में अगर देखा जाए तो शत्रुघ्न सिन्हा पहले भारतीय जनता पार्टी में थे। भारतीय जनता पार्टी में अब जिस तरीके की विचारधारा है, मोदी शाह जब से आए तब से उनकी विचारधारा से शत्रुघ्न सिन्हा इत्तेफाक नहीं रखते हैं और अब वो टीएमसी के सांसद हैं। लेकिन अब चर्चा हो रही है कि वो बसपा में आना चाहते हैं। दोस्तों कई सारे लोग इसको लेकर सोशल मीडिया में चर्चा कर रहे हैं कि मायावती जी उन्हें टिकट देंगे तो वो जीतेंगे भी, और ऐसा हो भी सकता है। अगर बहुजन समाज पार्टी शत्रुघ्न सिन्हा को आ, किसी लोकसभा सीट से टिकट देती है तो जाहिर तौर पर उनका अपना प्रभाव है, काफी मशहूर अभिनेता हैं शत्रुघ्न सिन्हा साहब को लोग पसंद भी करते हैं, और ऐसा होता है तो फिर दोनों के लिए चमत्कार होगा। जिस तरीके से मान्यवर जी की तारीफ कर रहे हैं, मायावती जी की तारीफ कर रहे हैं, उससे एक बात तो सच है कि इस वीडियो के आधार पर शत्रुघ्न सिन्हा साहब ने मायावती जी का इस समय दिल जीत लिया है। दोस्तों सिर्फ शत्रुघ्न सिन्हा ही नहीं बल्कि कई सारे नेताओं का दिल इस समय बसपा सुप्रीमो जीत रही है। खासतौर से चर्चा यह भी है कि सोनिया गांधी जी मायावती जी से गठबंधन करना चाहती हैं। हालांकि अभी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन कहा जा रहा है कि बसपा कांग्रेस का उत्तर प्रदेश में गठबंधन हो सकता है। आप देख रहे हैं इंडिया गठबंधन में किस तरीके से खटपट मची हुई है। उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन को लीड कर रही समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी ने हाल ही में कांग्रेस पार्टी को 11 सीटें दी थी, लेकिन कांग्रेस ने इसे सिरे से खारिज कर दिया। कांग्रेस ने कहा तुम बड़े कि हम बड़े, हम डिसाइड करेंगे कौन कितनी सीट पर लड़ेगा। लेकिन अखिलेश यादव कह रहे हैं हमारा पीडीए सब पर भारी है, हम इंडिया गठबंधन को नहीं जानते हैं। यहां तक कि इंडिया गठबंधन के आधार पर अखिलेश यादव जी ने आरएलडी को 7 सीटें दी थी, लेकिन कहा जा रहा है, खबर यह है कि आरएलडी को 7 सीटें नहीं और चाहिए, कांग्रेस को 11 नहीं और चाहिए, और इसीलिए इंडिया गठबंधन बिल्कुल बिखरा हुआ नजर आ रहा है। बंगाल में ममता दीदी अकेले चुनाव लड़ेंगी, 1-2 सीट दे रही थी, कहा नहीं ले रही है कांग्रेस पार्टी, 1-2 सीट नहीं ले रही तो हम अकेले चलेंगे, एकला चलो रे की नीति अपना ली है।
दीदी जी ने। केजरीवाल उधर अकेले चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं और नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी डर के मारे ज्वाइन कर चुके हैं। तो जाहिर तौर पर इंडिया गठबंधन नाम की चिड़िया फुर्र हो चुकी है। जो लोग इंडिया गठबंधन के सहारे कूद रहे थे, अब वो इंडिया गठबंधन में दम नहीं है दोस्तों, क्योंकि सारे नेता ठग निकले। इंडिया गठबंधन के जो लोग भी थे, जिन नेताओं को इंडिया गठबंधन में होना चाहिए था वो नेता इसमें नहीं थे, ना ओवैसी थे ना मायावती जी थी, और उन नेताओं को शामिल किया गया था इंडिया गठबंधन में जो बीजेपी की मदद कर रहे थे, और इसीलिए शायद इंडिया गठबंधन बिखर गया है। कांग्रेस पार्टी को पहले बड़ी-बड़ी पार्टियों को इसमें शामिल करना चाहिए था। कांग्रेस पार्टी को अगर गठबंधन बनाना चाहिए था तो उसे बीएसपी को पहले इसमें शामिल करना चाहिए था। शर्तों के आधार पर नीतीश कुमार को भी शामिल कर सकते थे। नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे थे और इसीलिए वो भारतीय जनता पार्टी में चले गए हैं, मुख्यमंत्री बन के मौन करके बैठे हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये शत्रुघ्न सिन्हा साहब का वीडियो इस समय काफी चर्चा में है। बड़ा सवाल, क्या शत्रुघ्न सिन्हा साहब बहुजन समाज पार्टी ज्वाइन करेंगे? क्योंकि दोस्तों ये वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर धूम मचा रहा है। जिस तरीके से वो मान्यवर जी की, जिस तरीके से मायावती जी की तारीफ कर रहे हैं, एहसान की बात कर रहे हैं, उससे तो जो बहुजन समाज के नेता हैं बहुत ज्यादा खुश लग रहे हैं। तो क्या शत्रुघ्न सिन्हा साहब बहुजन समाज पार्टी में आने की सोच रहे हैं? अगर वो बहुजन समाज पार्टी ज्वाइन करेंगे तो क्या बसपा सुप्रीमो उन्हें लोकसभा का टिकट थमा देंगी? दोस्तों कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। हालांकि कुछ लोग ये भी इस क्लिप के आधार पर दावा कर रहे हैं कि ये क्लिप पुरानी है, लेकिन इस पुरानी वीडियो को भी दोस्तों इस समय नया करके दिखाया जा रहा है। कहा जा रहा है कि शत्रुघ्न सिन्हा के जो दिल में है वो उनकी जो मुराद है पूरी होनी चाहिए। भले ही ये बात पुरानी हो, भले ही ये वीडियो पुराना हो, लेकिन शत्रुघ्न सिन्हा ने जो बात कही है वो हकीकत है दोस्तों। और दोस्तों दिल की बात मुश्किल से ही जुबान पर आती है, तो शत्रुघ्न सिन्हा के दिल में जो था उन्होंने कह दिया। आज कहा, कल कहा, बहुत पहले कहा, उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो बड़ा सवाल, क्या वाकई बहुजन समाज पार्टी ज्वाइन करेंगे शत्रुघ्न सिन्हा साहब? क्या वाकई वो लोकसभा का चुनाव बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर लड़ेंगे? कई सारे सवाल हैं दोस्तों, और इन सवालों को लेकर मैं चाहता हूं आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग भी अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। क्या शत्रुघ्न सिन्हा जी को बसपा ज्वाइन करना चाहिए? क्या मायावती जी को शत्रुघ्न सिन्हा को टिकट देना चाहिए जैसे लोग दावे कर रहे हैं? इस पर आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया देना मत भूलिएगा। और हाँ दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, आर्थिक रूप से भी सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।